रॉयल इन्फील इन्सेप्टर 650 एंड हार्ले डिविट्सन स्ट्रीट 750 यह दोनों बाइक्स बीए सिक्स वैरियंट में लॉंच हो चुकी है तो हमने सुचा क्यों नहीं कमपेरिजन वीडियो बनाया जाए जिसमें दोनों बाइक्स के प्राइस, फीचर्स, स्पेसिफिकेशन सारा कुछ पैरामीटर्स पर हम कमपेर करेंगे, तो इससे पहले की वीडियो स्टार्ट हो, आप रिक्वेस्ट के अगर आप चैनल पर नए आये हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, एंड वीडियो को लाइक कर दो, और इन दोनों बाइक्स के बारे में अगर आपको सब काफी पावरफुल मशीन है, लेकिन इनके स्थेटिक में काफी ज्यादा फर्क है, स्थेटिक की बात करेंगे, मतलब इसके जो भी लुक एंड फील है, वो काफी अलग है क्रूजिंग होने के बाद भी, अगर आपको टूर ट्रिप्स का शौक है बहुत ज्यादा और आप देली कम्यूट में भी ये बाइक यूज करना चाहते हैं, तो ये दोनों बाइक आपके लिए काफी ज्यादा सुटेबल है और परफेक्ट है इन दोनों राइडिंग कंडिशन में, जबकि इन दोनों बाइक का बीए सिक्ट कम्प्लाइंट लॉंच हो चुका, यही वज़ क्रूजर बाइक है जो की लो स्लंग प्रोफाइल की है और लॉंग वील बेस की है, जहां पे अगर आप इनसेप्टर की बात करेंगें, इनसेप्टर सिक्स फिफटी की, तो एक क्लासिक रोडस्टर बाइक है, जिसमें आपको क्रूम्ट कम्पोनेंट ज्यादा तर देखने को मिलेंगे, अगर आप बात करें, सीट हाइट की, तो आपको स्ट्रीट सेवन फिफटी में जो सीट हाइट है, वो 720 है, और इनसेप्टर सिक्स फिफिटी का जो सीट हाइट है, वो 804 है, मतलब 804 अमेम की, तो रोयल इनफील्ड, इनसेप्टर 650 की जो सिटिंग है, वो लि than Inceptor, Inceptor में एक और चीज़ है जो इसके राइडिंग पॉस्टर को एक्रेसिब बनाता है वो है इसका हैंडल बार, आप बात करते हैं इसके कुछ इलेक्ट्रिकल फीचर के बारे में, Inceptor में जो फीचर है वो बहुत कन्वेंशनल मिलता है आपको, लिट हेड्लाम्प मिल रहा है, टेल लाम्प एंड टर्न इंडिकेटर, विद आ ट्वीन पॉर्ट एनलोग इंस्ट्रूमेंट कलस्टर, आपको छोटा साथ में LCD डिस्प्ले भी मिलेगा, अगर आप देखें, स्ट्वीच सेवन फिप्टी में, सो यह स्पोर्ट सेमी डिजिटल कंसोल, शेयर करता है बाई, इसमें आपको, कन्वेंशनल हेड्लाम् मिलेंगे, रॉयल इंड फील्ड से यह एक चीज़ में काफी ज़्यादा बेटर है, वो इसका प्रे ट्विल्ड इंजन होगा, इसमें आपको, ओयल कूल्ड इंजन मिलता है, जो की चर्न आउट करता है, जो मैक्समम पावर, वो है 46.8 बेच्पी, और इसका जो मैक्समम टॉर्क है, वो है 52 न्यूटन मीटर, जो इसका टॉर्क है, वो है 52 फिप्टी आर्पीम पे, यह 52 आप करते हैं, सो अब बात करते हैं, स्ट्रीट 750 के बारे में, इसमें 749 CC का इंजन है, जो की लिक्विट कूल इंजन है, और ये इंजन का कॉन्टिरेशन वी ट्विन होगा, आपको यहां पे जो मैक्समम टॉर्क प्रोडक्शन है, वो मिलता है, 60 न्यूटन मीटर का, एट 3750 RPM, सो इसका जो लो एंड परफॉर्मेंस है, टॉर्क फिगर है, वो काफी अच्छा है, हाले डिवेट से में आपको 6th gear speed मिलता है, और इसमें आपको slipper clutch जैसे function नहीं मिलते हैं, जबकि इंसेटर में आपको premium component, premium feature, जो slipper clutch है, वो मिलता हैं आपको, अचली बात करता है, ब 33 kg, और इंसेटर का जो weight है, वो है 202, यानि 202 kg, सो आपको साफ पता चलता है, कि इंसेटर क्या है, लिटिल लाइटर है, 31 kg लाइटर है, हाले डिवेट सन 750, सो गाईज, अब वक्त आ चुका है, इसके pricing reveal करने का, ये भी काफी important parameter होता है, जब भी आप bike लेने का plan करते हैं, क तो इंसेटर 650 का जो BS6 variant है, डेली में, इसका price होने वाला है, 2,65,000 तो 2,86,000, जो ये variation है price का, 2,65,000 से लेकर 2,86,000 का, ये variation इस price का, इसलिए है, क्योंकि बहुत सारे model and variants हैं, colors हैं, तो थोड़ा बहुत price change होता है, तो ये मैंने आपको डेली एक शोरूम price बताया है, आप हादे डिवीट सेने street 750 BS6 variant का अगा price देखें, तो आपको इस bike के लिए, डेली में एक शोरूम price है, 5,34,000 तो 5,66,000, इस bike का भी price vary कर रहा है, 5,34 से लेकर 5,66,000 तक, because of different model and colors, so guys, ये थी video, inceptor 650 BS6 variant versus street 750 BS6 variant, अगर आपको वीडियो में कुछ भी अचा रगा हो, तो चैनल को subscribe जरूर कर देना, और आपको कोई additional information चाहिए, तो comment में जरूर comment कर आप, मैं सबसे पहले reply कर का हूं, so guys, thank you so much for watching, see you in the next video, bye, stay home, stay safe, bye-bye, take care. .